हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 9 सितंबर को parivartani ekadashi है। इसे डोल ग्यारस भी कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु शयन मुद्रा में दो माह बार करवट बदलते हैं। भगवान विष्णु के करवट बदलने की वजह से ही इस एकादशी को parivartani ekadashi कहा जाता है। माना जाता है कि जब भगवान विष्णु करवट बदलते हैं तो प्रसन्न प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। इस दिन अगर आप कुछ उपाय कर लेते हैं तो ये उपाय आपको शुभ फल प्रदान करते हैं। कौन से हैं वो उपाय मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, परंतु उससे पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकें आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई खास जानकारी छूट न जाए। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, एकादशी के दिन स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर पीले वस्त्र धारण करें। भगवान विष्णु या राधे कृष्ण के सामने शुद्ध घी का दिया जलाएं और भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्पों की माला चढ़ाएं, सुगंधित धूप जलाएं, फल चढ़ाएं व पीले रंग की मिठाई चढ़ाएं। इसके साथ साथ आप गाय को भोजन कराना न भूलें। जी हाँ, गाय भगवान को, भगवान श्री कृष्ण को बहुत प्रिय है। गौ माता में 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। वैसे तो प्रतिदिन गौ माता को रोटी खिलानी चाहिए। ऐसा करने से सभी भगवान प्रसन्न होते हैं और घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं रहती। आज parivartani ekadashi है तो आज के दिन आपको गौ माता को रोटी के साथ गुड़ मिलाकर खिलाना है या हरा चारा खिलाएं। अगर गौ माता आपके घर के आसपास दिखाई नहीं देती है तो आप गौशाला जाकर भी गौ माता को हरा चारा या आटे का पेड़ा या रोटी में गुड़ रखकर जरूर खिलाएं और अपनी मनोकामना गौ माता के सामने कहें। घर में आकर आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ जरूर करें और ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। दोस्तों, घर में तुलसी के पास शुद्ध घी का दीपक भी जरूर जलाना चाहिए। ऐसा करने से महालक्ष्मी जी की कृपा मिलती है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और धन संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना न भूलें। नए मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। राधे राधे।